हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं moni. आज हम सीखेंगे बहुत छोटे बाजू का बहुत ही सिंपल और आसान सा डिजाइन। बिना बुकरम का हम इसे बनाएंगे, सिंपल और आसान तरीके थे। तो हमने देखिए ये हमारा अस्तर का फैब्रिक है, सब इसकी Cutting हम अस्तर पे करेंगे। तो लंबाई हमने पाँच इंच लिया है और नीचे से इसकी मोहरी जो है साढ़े पाँच इंच है, डेढ़ इंच हमने मार्जिन के लिए लिया है। आर्मोल हमारा साढ़े सात इंच है और डेढ़ इंच हमने मार्जिन लिया है। ये हम चौंतीस चेस्ट साइज़ के लिए स्लीव्स तैयार करेंगे और स्लीव्स की जो लंबाई फाइव इंच है उसका हाफ इंच हमने
डाउन रखा है।
तो नॉर्मली जैसे स्लीव्स की Cutting होती है वैसे आप अपने अकॉर्डिंग इसकी Cutting कर लेंगे। नीचे के साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे और लंबाई के साइड से हम डेढ़ इंच पर इस तरीके से निशान लगाकर गोलाई बनाएंगे इस तरीके से। और जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ से ऊपर की साइड हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और ऊपर से हम एक इंच कपड़े को छोड़ेंगे। तो अगर आप अपने स्लीव्स की लंबाई छोटा या बड़ा करना चाहते हैं तो भी आप ऊपर से कपड़े को एक इंच छोड़ते हुए निशान लगाएंगे इस तरीके से। तो देखिए हमने सवा एक इंच पर एक बॉक्स बना लिया है। अब यहाँ पे हम डॉट डॉट करके हार्ट शेप देंगे जिसकी चौड़ाई हम वन इंच लेंगे। तो इस तरीके से कॉर्नर को अच्छे से सेट करते हुए हमें निशान लगा लेना है और कपड़े को इस तरीके से ओपन करके हम देखेंगे कि हमारा डिज़ाइन का जो पैटर्न है अच्छे से सेट हो गया है। हार्ट का जो चौड़ाई है वो हमने एक इंच लिया है। तो अब इन्हीं निशानों पे हमें Cutting कर लेना है। कॉर्नर को अच्छे से सेट करते हुए हमें डिजाइन्स को कट करना है। अब इसको ओपन करेंगे और मेन फैब्रिक पर भी अच्छे से सेट करेंगे और एक साइड से हम इसमें थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। बिल्कुल किनारे किनारे से कॉर्नर को अच्छे से सेट करते हुए हमें सिलाई लगा लेना है। अब नीचे के साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हमें कट कर देना है। तो हमें एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ते हुए कट नहीं करना है। जहाँ पे हमारा अस्तर है उसी को अच्छे से ध्यान में रखते हुए हमें मार्जिन को कट कर लेना है और गोलाई के साइड और जो हमारा पैटर्न है उस पर हमें कट का निशान लगा लेना है इस तरीके से। उसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए कॉर्नर को अच्छे से हम सेट करेंगे। इस तरीके से सेट करते हुए अस्तर को अंदर की तरफ से पलट लेना है। अब दोनों फैब्रिक को अच्छे से सेट करते हुए ऊपर की साइड से हमें सिलाई लगा लेना है। कॉर्नर पर अच्छे से सुई को अंदर की तरफ दबाते हुए हम जहाँ पे भी हमारा कॉर्नर है उसको इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए हमें पूरे में सिलाई लगाना है।
सिलाई लगाने के बाद से हम इसमें लेस अटैच करेंगे। जो हमारा पैटर्न है उस पर लेस अटैच करेंगे। तो उससे पहले हम जो दोनों हमारा फैब्रिक है, अस्तर और मेन फैब्रिक, इसको दोनों को सेट करते हुए हमें सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद से ना फ्रेंड, हमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ऊपर के साइड से इसको कट करके अलग कर लेना है। देखिए इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। अब हम यहाँ पे इसके कॉर्नर से स्टार्ट करते हुए हमें लेस अटैच करना है। तो लेस आप ज़्यादा चौड़ा नहीं लेंगे, पतला लेस इस पर अटैच करेंगे, नहीं तो हमारे जो पैटर्न की फिनिशिंग अच्छे से नहीं सेट होगी। कॉर्नर पे इस तरीके से आते हुए लेस को अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगाना है। अब किनारे से एक और सिलाई लगाकर हमें पैटर्न को अच्छे से सेट कर लेना है इस तरीके से। लेस स्टिच होने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके का आएगा। तो इसके सेंटर पे हम बटन लगाएंगे। तो बटन हम फैब्रिक का बनाकर लगाएंगे। आप चाहे तो सौ बटन भी लगा सकते हैं। तो हमने एक फैब्रिक लिया है जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमने एक इंच ले रखा है। कॉर्नर से कपड़े को इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और बटन लेंगे। नॉर्मली जो बटन अपने ब्लाउज में हम लगाते हैं उसी के शेप में हमने बटन लिया है। तो सुई में धागा डालते हुए एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक कपड़े को अच्छे से सेट करते हुए इस तरीके से हमें बटन पे अच्छे से कपड़े को सिलाई लगाकर सेट कर लेना है इस तरीके से। इस तरीके से आप किसी भी कलर का, किसी भी साइज़ का बटन बनाकर अच्छे से रेडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले बटन लगाने के लिए हम उल्टे के साइड से दोनों कॉर्नर को अच्छे से सेट करेंगे इस तरीके से। अब इस पे हम अपने बटन को अटैच करेंगे। तो एक कॉर्नर पे हम अपने सुई से धागा निकालते हुए इस तरीके से दूसरे कॉर्नर पे हम सुई से अच्छे की तरह से नीचे से धागे को निकालते हुए हमें बटन को अच्छे से अटैच कर लेना है।
अब धागे को उल्टे के साइड से सेट करते हुए पक्का कर लेंगे और धागे को कट कर देना है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमारा आज का ये डिज़ाइन बनकर कंप्लीट हुआ। दूसरे वाले बाजू को भी इसी तरीके से हम रेडी कर लेंगे। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको स्लीव्स का फैंसी डिज़ाइन बनाना बताएंगे, जिसकी लेंथ हमने फाइव इंच ली है। मोहरी हमारा छः इंच रेडी है, इसलिए हमने छः इंच पर निशान लगाया है और दो इंच हमने एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन के लिए लिया है। और हमारा जो आर्म होल है वो साढ़े सात इंच है, दो इंच हमने मार्जिन लिया है। हम चौंतीस चेस्ट साइज़ के लिए स्लीव्स तैयार कर रहे हैं और नीचे से जो डाउन है उसको हमने ढाई इंच रखा है। अब नीचे की साइड से हम डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे इस टाइप से। नॉर्मली जैसे आप स्लीव्स की Cutting करते हैं वैसे जितनी भी लंबाई आपको चाहिए आप अपने स्लीव्स की Cutting कर सकते हैं। तो नीचे से इस टाइप से राउंड शेप देंगे हम और इसकी Cutting करेंगे। अब इसको ओपन करके भी हम मेन फैब्रिक पर इस तरीके से सेट करते हुए इसको कट कर लेना है। इसको ओपन करके दोनों कपड़े को अच्छे से सेट करके हम बिछा लेंगे इस टाइप से और एक साइड से सिलाई लगाकर इसमें हम कॉर्नर को अच्छे से सेट करते हुए कंप्लीट कर लेना है। और सेंटर पे कट्स का निशान लगाएंगे और राउंड शेप में भी हम कट्स का निशान लगाएंगे। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको कट कर लेना है और राउंड शेप में भी हम कपड़े को छांट कर अच्छे से कट का निशान लगाएंगे ताकि ये फिनिशिंग के साथ हमारा जो स्लीव्स है यानी कि अस्तर है उसको अच्छे से पलट जाए। तो इस टाइप से हम कपड़े को सीधा करेंगे और अस्तर पर हम एक, एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। मार्जिन को हम अस्तर की तरफ से रखकर कच्ची सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। वस्त्र को अंदर की तरफ से फोल्ड करते हुए कपड़े को अच्छे से सेट करते हुए ऊपर से हम एक और सिलाई लगा देंगे ताकि दोनों जो मेन फैब्रिक है और अस्तर है अच्छे से सेट हो जाए। अब कपड़े को उल्टा रखेंगे और दोनों फैब्रिक को इस तरीके से सेट करते हुए हम सिलाई लगाकर ज्वाइन कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसको छांट कर अलग कर लेना है। इस टाइप से हम पूरे एक्स्ट्रा कपड़े को छांट लेंगे। सेंटर पे कट्स का निशान लगाएंगे। अब हम एक पट्टी तैयार करेंगे तो जिसकी चौड़ाई हम ढाई इंच लिए हैं और इस पट्टी को हम स्ट्रेट रखेंगे। साइड से इसको सीधा कट कर लेना है और डबल फोल्ड करते हुए एक सिलाई लगा लेंगे कच्ची।
जब भी आप इस कपड़े को कट करें तो हमारी जो कपड़े की Cutting वो एकदम सीधी होनी चाहिए। अगर आपको Cutting नहीं आती है तो आप स्केल की सहायता से भी चौक से निशान लगाकर सीधा कट कर सकते हैं। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको कट कर लेना है। अब इसके बाद हम इसमें चूनट बनाएंगे। इस तरीके से एक बराबर साइज में रखते हुए हमें चूनट बनाना है। हाथ से भी आप चूनट बना सकते हैं। इस तरीके से देखिए पिचकस की मदद से भी चूनट आप बना सकते हैं। ये काफ़ी बराबर में फिनिशिंग के साथ तैयार हो जाएगा। हाफ हाफ इंच का चूनट एक साइज में बनाकर रेडी कर लेना है। एक बराबर में हमारा फिनिशिंग के साथ चूनट कंप्लीट हो गया है। अब इसको बीच से फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे दोनों तरफ। अब अपने बाजू वाले कपड़े को ओपन करेंगे और इसके भी सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे और एक साइड से हम सेंटर से मिलाते हुए एक कॉर्नर से सिलाई लगाएंगे। चूनट को अंदर की तरफ और अपनी जो स्लीव का जो हमारा पैटर्न तैयार किया है हमने उसको ऊपर की तरफ इस तरीके से सेट करते हुए हमें सिलाई लगा लेना है। जहाँ पे हमने चूनट का सिलाई लगाया है उसी के ऊपर अपने कपड़े वाले पैटर्न को रखते हुए सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस टाइप से सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया हमने। इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा फ्रेंड्स। अब हम एक फैब्रिक लेंगे जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमने ढाई इंच लिया है। अब इसको ट्रिंगल शेप में इस तरीके से फोल्ड करना है। एक कॉर्नर को पकड़ते हुए हम सेंटर पे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और दूसरे कॉर्नर को भी फोल्ड करते हुए सेंटर पे इस तरीके से सेट करेंगे और फिर एक बार फोल्ड करते हुए हम इस पे सिलाई लगा कर लेंगे।
एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको कट कर देंगे। अब इसको ओपन करेंगे तो हमारा इस टाइप से इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा। तो इसका जो कोना है उसको आप सुई की मदद से बाहर कर लीजिए ताकि ये फिनिशिंग के साथ रेडी हो जाएगा हमारा पैटर्न। इसी तरीके से आप पाँच या छः पैटर्न्स बनाकर रेडी कर लेंगे। जहाँ पे हमने सेंटर पे मार्क लगाया था वहाँ पे इसको हम सुई धागे की मदद से सेट करेंगे इस टाइप से। दूसरे वाले पैटर्न को थोड़ा सा ऊपर रखते हुए हम उसे सेट करेंगे। सेंटर पे हम थोड़ा सा जगह छोड़ते हुए हम तीनों, तीन हम पैटर्न लगाएंगे तो तीनों को अच्छे से हम सेट कर लेंगे इस टाइप से। तीसरे वाले पैटर्न को इस तरीके से रखेंगे और इसको भी हम सुई धागे की मदद से सेट कर लेंगे। तीन पैटर्न्स लगाने के बाद चौथे पैटर्न्स को हम इसको अंदर की तरफ रखेंगे दोनों के बीच में और इसको भी हम अच्छे से सेट करते हुए सुई धागे की मदद से ज्वाइन कर लेना है। और एक और पैटर्न को हम इस तरीके से अंदर की तरफ से रखेंगे और इसको भी हम सुई धागे की मदद से अच्छे से सेट कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमने पैटर्न को अच्छे से ज्वाइन करके रेडी कर लिया है। अब देखिए जो हमने पैटर्न बनाया है उस पर भी हम एक बार सुई लगाकर थोड़ा सा धागे को ऊपर की तरफ करते हुए हम इस तरीके से पैटर्न को भी सेट कर लेंगे ताकि ये हमारा जो पैटर्न है वो उभरा उभरा न दिखे। इस टाइप से हम पूरे पैटर्न को सेट कर लेंगे। और पैटर्न को सेट करने के बाद पीछे की साइड से हम आएंगे और धागे को अच्छे से पक्का करते हुए कट कर लेना है। अब इसके सेंटर पे हम फ्रेंड्स मोती लगाकर अटैच करेंगे। तो हमने मीडियम साइज में मोती ले लिया है। तो इसके सेंटर पे सबसे पहले एक बार मोती अटैच कर लेंगे। अब हम कुछ मोतियों को एक साथ ही सुई में डालेंगे और गोलाई में इस तरीके से हम मोती लगाकर इसको अटैच कर लेंगे। देखिए इस टाइप से मोती लगाकर उसको हम अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए इस तरीके से। अब इन मोतियों के बीच में से धागा को निकालते हुए इसको हम अच्छे से पक्का कर लेंगे।
और पीछे के साइड से आएंगे तो हम धागे को अच्छे से पक्का करते हुए कट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो है इसी के साथ हमारा जो आज का स्लीव डिज़ाइन बनकर कंप्लीट होता है। आपको मेरा यह डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें।
आज हम सीखेंगे बाजू का न्यू फैंसी डिज़ाइन, जिसको हम पोटली बटन के साथ तैयार करेंगे। आप किसी भी साइज़ के बाजू में इस डिज़ाइन को अच्छे से बना सकते हैं। तो हमने फाइव इंच हमें स्लीव जो हमारे हमको रेडी चाहिए, वन इंच एक्स्ट्रा करते हुए हमने सिक्स इंच पर निशान लगा लिया है। और साइड से मोहरी की जो फिटिंग है हमारी वो सेवन इंच है और दो इंच हमने मार्जिन लिया है। आर्महोल हमारा आठ इंच है और दो इंच हमने मार्जिन लिया है। और ये हम अड़तीस चेस्ट साइज़ के लिए स्लीव रेडी कर रहे हैं। तीन इंच पर हमने बाजू को डाउन किया है। तो अगर आप इससे भी छोटी साइज़ का स्लीव तैयार करते हैं तो ढाई इंच पर आप स्लीव का डाउन रखेंगे और अगर बड़ी स्लीव का को तैयार करते हैं तो साढ़े तीन इंच पर डाउन रखेंगे। अब इसे हम मेन फैब्रिक पर अच्छे से सेट करते हुए नीचे के साइड मोहरी पे दोनों के सेंटर को अच्छे से मिलाते हुए बिछा लेंगे और मोहरी की साइड से हम हाफ इंच से कम मार्जिन लेते हुए सिलाई कर लेना है इस तरीके से। सिलाई करने के बाद से ना फ्रेंड देखिए अस्तर को हम पलट लेंगे और मार्जिन को अस्तर की तरफ रखते हुए एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे। अब अस्तर को अंदर की साइड से पलटते हुए दोनों कपड़े को हम अच्छे से सेट करेंगे और इसके ऊपर एक और सिलाई लगाकर इसे अच्छे से सेट कर लेंगे इस तरीके से। सिलाई करने के बाद से फ्रेंड देखिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको छांट कर हम अलग कर लेंगे। कपड़ा छांटने के बाद से ना फ्रेंड देखिए जिसका जो सेंटर है उस पर हम कट का निशान लगा देंगे और अपने बाजू को हम सीधा रखेंगे और सीधे के साइड से एक और कच्ची सिलाई लगाकर हाफ इंच से कम यानी कि नीचे की जो साइड है उससे दो सूत ऊपर की तरफ हम सिलाई लगाकर इसको अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि ये कपड़ा इधर उधर न सरके। इस तरीके से फ्रेंड देखिए सिलाई लगाकर हम इसको अच्छे से सेट कर लेंगे।
अब देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो पोटली बटन बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमने दो इंच लिया है और कॉटन लेंगे। कॉटन को अच्छे से राउंड शेप में सेट करते हुए कपड़े के सेंटर में रखेंगे और कपड़े को इस तरीके से घुमाते हुए इसे अच्छे से अंदर की तरफ सेट कर लेना है और धागा लेंगे जिस पे हम दो या चार बार इस तरीके से घुमाते हुए सेट करेंगे और धागे को दो बार इस तरीके से डालते हुए पक्का कर लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरे वाली पोटली को भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये पोटली बनकर रेडी हो गया है। इसी तरीके से आप ढेर सारी पोटली बनाकर हम रेडी कर लेंगे इस तरीके से। अब फ्रेंड्स अपने बाजू को लेंगे और इसके सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे और ऊपर के साइड से हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे स्ट्रेट। अब हमारे जो बाजू की मोहरी है वो सात इंच है, तो हम सात इंच पर सेंटर से निशान लगाएंगे और सेंटर से हम पौने एक एक इंच पर निशान लगाएंगे इस तरीके से। इन निशानों पे हम अपने पोटली बटन को अटैच करेंगे। दूसरे साइड भी हम पौने एक एक इंच पर निशान लगाए लेंगे इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स, एक निशान को छोड़ते हुए हम दूसरे निशान से पोटली बटन अटैच करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम इसको सीधे के साइड से अटैच कर रहे हैं क्योंकि ऊपर की साइड हम लेस लगाकर अच्छे से इसको अंदर की तरफ सेट कर देंगे, इसलिए हमने सीधे के साइड से लगाया है। अगर आप लेस नहीं है आपके कपड़े में तो आप नीचे की साइड से अस्तर की तरफ से अपनी पोटली बटन को अटैच करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम जहाँ पे हमने पौने एक एक इंच पर निशान लगाया है वहाँ पे पोटली को अच्छे से सेट करते हुए स्टिच कर लेंगे। पैटर्न को अच्छे से सेट करते हुए फ्रेंड्स देखिए इस तरह जो एक्स्ट्रा मार्जिन है साइड से उसको हमें छांट कर अलग कर लेना है इस टाइप से। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम लेस अटैच करेंगे तो लेस को हम डबल फोल्ड करके रखेंगे और सेंटर पे जहाँ पे हमने निशान लगाया है वहाँ से इसको अच्छे से सेट करते हुए इस तरीके से हम हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाकर इसको हम शुरू से लेके लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। जहाँ पे भी हमारा इसका लेस लास्ट में आएगा वहाँ पे कंप्लीट करने कर लेना है।
सिलाई बिल्कुल हम किनारे पे लगाएंगे फ्रेंड, जहाँ पे हमने पोटली बटन अटैच किया है बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगाएंगे और जो पोटली बटन का एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसको अंदर की तरफ सेट करते हुए हमें लेस को अटैच करना है इस तरीके से। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हम लेस को थोड़ा सा कट कर देंगे और हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए कॉर्नर तक सिलाई लगाएंगे और सुई को अंदर की तरफ दबाते हुए हम चौड़ाई के साइड से इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। अब ऊपर के साइड से कपड़े को अच्छे से सेट करते हुए हम सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद से हमारा ये ऊपर के साइड से और नीचे के साइड से पोटली बटन का जो मार्जिन है वो कहीं भी नहीं दिखेगा। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा आज का ये डिज़ाइन बनकर कंप्लीट होता है और दूसरा वाला बाजू भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी यह वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।